इंडिया का सबसे पहला 855 प्लस वाला स्मार्टफोन दुनिया का सबसे पहला स्मार्टफोन जिसमें 120Hz का पैनल है 6000 mAh की बैटरी and गेमर्स डिलाइट जियां मैं बात करना हूँ Asus ROG2 की जियां आ गया है पास आज करेंगे इसका अन्बॉक्सिंग देंगे आपको first impressions लेकिन गेम खेलेंगे क्या मजा आने वाला है Let's get started लेकिन दोस्तों अन्बॉक्सिंग चालू करने से पहले पहली बार हमारे चैनल पर आया हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए bell icon बजाए ये all कीजिए सब हमारे वीडियो के notifications 100% आपको मिल जाएंगे Let's open the box कुछ नहीं है पहले documentation आता है Oh no this does not have documentation इसमें case है and R.O.G. ने हमें कहा था बहुत पहले दो महीनों पहले मैंने इसका first impression किया था और दोस्तों Asus इसे कहता है कि ये है arrow case It is hard plastic but looks good रखते हैं इसे बाजू को and this is the phone इसे भी करेंगे reveal लेकिन खोलते हैं और क्या है box के अंदर वो देखते हैं Alright and 18 watt का charger जो थोड़ा सा अलग है आपको ये fix करना पड़ता है and type C cable चलिए रखते हैं सब कुछ side में except for the phone and the cover arrow case this is a big phone बड़ा phone है and this is a beautiful phone as well दोस्तों इतना बड़ा phone है साथ में 6000 mAh की बैटरी है लेकिन अगर weight देखोगे मुझे सही में लगा था डाइसो ग्राम की ऊपर होगा लेकिन ऐसे कुछ नहीं है it feels right जे हैं heavy तो है but not that heavy देखते हैं actual weight कितना है 234 grams लेकिन हाथ में आप लोगे तो ऐसे लगता है कि 200-205 grams है so weight distribution जो इस phone का है बहुत अच्छा है इस case को डाल के देखते हैं how does it look and fit this is a gamer's delight यह देखिए जो areas cover होने चाहिए वो covered हैं बाकी सब open है क्योंकि उदर lights वगेर है RGB lights, logo, camera and everything सबसे पहले तो दोस्तों बता दू आगे और पीछे दोनों तरफ आपको glass मिलता है आगे GG6, Gorilla Glass 6 का protection है पीछे 3D Gorilla Glass का protection है and that logo बार बार नजर उतर जाती है वैसे पीछे की तरफ डूएल cameras भी आते हैं डूएल flash भी है ports के पास देखते हैं नीचे की तरफ आपको 3.5 mm jack मिलेगा USB Type-C port left hand side में SIM card tray और दोस्तों यह gaming phone है तो उसके लिए connectors है 48 pin connector है प्लस USB Type-CB है इसके अंदर उपर की तरफ आपको antenna lines की सिवा कुछ नहीं दिख रहा है मुझे तो नहीं दिख रहा है SIM card tray चलिए दोस्तों खोलते हैं इसे देखते हैं कि भाई dedicated है नहीं है nano SIM card है and now time to start this phone दोस्तों यह जो phone है tall है that I will say क्योंकि उपर और नीचे दोनों तरफ आपको bezels मिलते हैं but it is not necessarily bad क्यों क्योंकि यह gaming phone है और अगर bezel less होगा तो accidental touches जो होते हैं वो जरूर होंगे वैसे इसमें जो है आप bezel दिख रहे हो games जब खेलोगे तो accidental touches नहीं होंगे और दोस्तों अगर screen size की बात करते हैं तो 6.59 inch की FHD plus screen है, AMOLED screen है HDR10 का support है HDR10 bit का support है जो उस उस कहता है true HDR है and you can see display जो है सही में अच्छा है चले दोस्तों बात करते हैं OS के बारे में इसमें ROG UI है which is very close to stock Android यहां look and feel जो है stock UI के जैसे या फिर stock Android के जैसे है लेकिन याद रखिए बहुत सारे customizations है in fact इसमें जो themes है एक है gaming के लिए और दूसरी आपको normal flagship phone जैसे इस्तिमाल करना है तो आप theme change करो ऐसे लगेगा कि normal flagship phone है so lots of customization in look and feel दोस्तों quickly आपको specifications बता दूँ जैसे मैंने पहले बताया आपको यह पहला phone है जो launch हुआ था 855 plus processor के उपर साथ में हमारे पास जो variant है 8GB, 128GB इसमें और एक variant आता है 12GB plus 512GB जो अपर variant है अगर battery की बात की जाए तो मैंने अल्रेड़ी बता दिया है 6000 mAh की battery है साथ में 18W का charger है जिसको time लगेगा दो सवादो घंटे आपको जरूर लगेंगे लेकिन एक बार full charge हो गई तो 2,5 दिन तक आराम से ये battery जाएगी लेकिन दोस्तों आपको बता दू phone 30W fast charging को support करता है charger 18W का आता है आप भार से 30W का खरीद सकते हो flip card के उपर से दोस्तों अगर sensors की बात करूँ तो सभी sensors आते हैं इसके अंदर in fact कुछ extra भी आते हैं air triggers हैं ये भी type of sensors ही है तो gaming के समय इसका फाइदा होगा आपको साथ में एक बात बतानी है आपको इसका जो haptic feedback है जबर दस्त है दोस्तों मजा आ जाएगा one of the best I have seen in fact कुछ अलग-अलग engines है haptic engines है उपर और नीचे की तरफ जिसकी वज़े से इतना अच्छा haptic feedback मिलता है आपको साथ में fingerprint sensor है in display and face unlock करेंगे test अभी let's try कर दिया है setup let's first test fingerprint sensor जी हाँ, it's reliable, it's fast लेकिन phone बढ़ा है जिसकी वज़े से ये जो finger है नीचे पहुचने में थोड़ी मुश्किल जरूर होती है and time for face unlock that is also fast मैं कहूंगा दोनों भी fingerprint sensor and face unlock work very well fast भी है लेकिन मैं थोड़ा और भी ज़्यादा fast expect कर रहा था fast होंगे लेकिन वो animation की वज़े से ऐसे लगता है थोड़े slow है दोस्तों क्या बता हो audio video my goodness audio is loud especially आप अगर outdoor mode चालू करोगे जो asus phones में आता है absolutely loud one of the loudest I have heard and quality excellent कहूंगा especially वो nxp amplifier वगे रहे है जिसकी वज़े से audio quality बहुत अच्छी मिलेगी in addition front firing stereo speakers है दोस्तों क्या चाहिए audio के मामले में again video top notch HDR10 का support है 600 nits का brightness है full brightness आप करोगे तो तो audio video के मामले में absolutely big thumbs up और हाँ दोस्तों ये flagship level का है लेकिन 3.5 mm jack को रखता है it is there and that's a big thing अगर बाकी के features की बात करते है तो इसमें FM radio भी है flagship level में नहीं होते है इसके अंदर है Gcam का support मतलब camera 2 API का support है out of the box Widevine L1 को support करता है इसका मतलब HD video streaming आप कर सकते हो चलिए दोस्तों आब बात करते हैं camera के बारे में पीछे की तरफ dual cameras आते है 48MP IMX586 Sony का sensor आता है और जो secondary sensor है वो है 13MP का ultra wide जो आपको 125 degrees field of view देता है अगर selfie camera की बात करते हैं तो 24MP का f2.0 है इसका मतलब rare का जो setup है exactly जैसे Asus 6Z में था वैसे ही है सिर्फ फिलिप जो था वो नहीं है इसके अंदर और जितने भी photos मैंने निकाले हुए वैसे Asus 6Z के साथ मैं बहुत दिन तक था बहुत सारे photos भी निकाले and I'm quite happy with the photos वैसे screen पे कुछ photos दिखा रहा हूँ आपको आप देखिए comments में बताइए आपको इसके photos कैसे लगे and now time to talk about gaming performance overall performance यह gaming phone है 855 plus का processor आता है मैं जब PUBG mobile खेल रहा था दोस्तो सबसे top के settings पे ultra high सभी settings पे खेला मैंने smooth graphics, extreme graphics and it played beautifully मकःन हमेशा किसी भी settings के अंदर अगर आप Fortnite की बात करते हो तो आप epic settings पे सबसे उपर वाला जो setting है epic setting उसके उपर खेल पाओगे and I don't think you will notice any stuttering वगेरे तो बड़ा मज़ा आया gaming के मामले सवाल ही नहीं है especially PUBG mobile में जब आप air triggers वगेरे setup करते हो और इस्तेवाल करते हो बस खेलते ही रहें ऐसे लगता है और हाँ दोस्तों और एक फाइदा बड़ा फाइदा बड़ी बैटरी का 6000 mAh की बैटरी है तो खेलते रही है खेलते रही है उतना ही नहीं आप एक देड़ दो घंटे तक continuously भी खेलोगे तो इतना ज़ादा गरम नहीं होगा क्योंकि इसमें six layer cooling आता है specifically in fact हम जब गए थे पहले Asus के office पे उन्होंने खोल के दिखाया था इसकी वेरी डीसेंट cooling mechanism जिसकी वैवेसे आपका जो phone है ज्यादा गरम बिल्कुल नहीं होता है और हाँ दोस्तों इसके साथ बहुत सारे accessories आते है शायद उसके उपर एक अलग से video बना देंगे जो भी इसके साथ accessories आते हैं लेकिन अगर मैं कुछ accessories की बात करूँ तो dual screen के साथ आते हैं arrow cooler 2 fan है मतलब और भी ठंडा phone करने के लिए और भी fast करने के लिए ऐसे बहुत सारे करेंगे अलग से video करेंगे उसके उपर gaming के बारे में और एक बात करूँ दोस्तों इसमें USB Type-C एक नहीं दो है इसका मतलब आपकी battery समझो खतम हो गई दिन बर खेल रहे हो और battery कम हो गई तो खेलते खेलते चार्ज भी आप कर सकते हो दो USB Type-C ports की वज़े से और दोस्तों जैसे आपको बता है RGB lights वगरे बहुत important होते हैं गेमर्स के लिए तो अंदर आर्मरी क्रेट है जिसकी वज़े से आप कस्टमाइज कर पाऊगे कि भाई कैसे दिखने चाहिए RGB वगरे लेकिन गेमर्स लोगों को बहुत पसंद आते हैं और फाइनली दोस्तों 120 Hz सब कुछ सुपर स्मूथ लगता है जिया बहुत सारे जो एप्स है या फिर गेम्स भी है PUBG Mobile भी 120 Hz अभी तक नहीं पहुचा है 90 Hz का सपोर्ट है उसके उपर आप खेलोगे तो सही में आपको डिफरेंस पता चलेगा कि कितना स्मूध गेमिंग एक्स्पिरेंस होता है फास्ट पैनल की वज़से और यह तो 120 Hz है तो दोस्तों कैसे लगा मुझे यह फोन क्या बता हूँ इक ही चीज है बड़ा है लेकिन अगर आप गेमिंग वगेरे में हो तो आपको मज़ा आएगा अगर आपके हाथ बड़े हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा जैसे मैंने का वेट डिस्ट्रिबूशन बहुत अच्छा है और फीचर्स के तो क्या कहने दोस्तों 6000 मिलिया एंपिर आर की बैटरी 855 प्लोसेसर, 8GB RAM 128GB बेस वेरेंट जो है वो उपर वाला चाहिए तो 12GB, 512GB 120Hz का पैनल, HDR10 प्लस का सपोर्ट, 2 USB टाइप C, Air Triggers लिस्ट गोज ओन और बहुत ही फीचर रिच हार्डवेर और सॉफ्टवेर दोनों ही तरफ है अब सबसे इंपोर्टन बात ये होती है कि इसकी प्राइज क्या होने वाली है चाइना में इसकी प्राइज दोस्तों 35,000 के करीब है अगर आप कनवर्ट करोगे लेकिन चाइना के प्राइज में इंडिया में कभी नहीं आता है हमेशा 2-3,000 रुपे जादा होता है वैसे एक डिफरेंस भी है दोस्तों ये जो है इंडियन वेरियंट इसमें पीछे की तरफ ग्लास पैनल आता है और जो चाइनीज वर्जन है दोस्तों उसमें आपको मेटल और ग्लास जैसे आरोजी वन में था वैसे आता है इसमें पूरा 3D कर्वड गोरिला ग्लास का प्रोटेक्शन आता है तो मुझे लगता है ये डेफिनेटली एक्पेंसिव होगा एस कंपेट तो चाइना लेकिन याद रखिये यूरोप की इसकी प्राइज जो है कुछ सब्तर हजार के करीब है उदर जो प्राइज आई हुई है तो मुझे लगता है अगर ये 40,000 के नीचे आ जाता है और अगर 35,000 के करीब आ जाता है वहन दिस कैन बी ए ग्रेट फ्लाइक्शिप एंड गेमिंग फोन तो इडिस टू इन वन गेमिंग भी फ्लाइक्शिप भी सभी कुछ है इसमें अगर 35,000 है और 35,000 की प्राइज आ गई तो क्या कहें I will definitely recommend this और ये टफ देगा बागी सब फ्लाइक्शिप फोन को भी तोस्तों आपको इस फोन के बारे में क्या लगता है ये जरूर हमें कमेंट सेक्शन में बताईएगा और ये अन्बॉक्सिंग फर्स इंप्रेशन अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिए चले दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो ता keep trackin